नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg। दांतों के बीच गैप होना, अगर हम आपके खूबसूरती की बात करें तो अच्छा नहीं लगता। जिनकी दांतें समान होती हैं, एक दूसरे से सटी हुई होती हैं, उन्हें खुलकर मुस्कुराने में बहुत अच्छा लगता है। लेकिन जिनके दांतों में गैप हो, वो मुँह पे शायद कभी-कभी तो ओठों को ढक कर ही मुस्कुराते हैं। तो सामुद्रिकशास्त्र में शरीर के अलग-अलग हिस्सों और उनकी तमाम आकार को लेकर बहुत तरह की बातें बताई गई हैं। तो आज हम आपके साथ साझा करने वाले हैं कि दांतों के बीच अगर गैप है तो फिर इसका मतलब क्या होता है। देखिए, माना जाता है ऐसे लोगों के जो दिमाग है ना, वो बहुत चलते हैं, विलक्षण प्रतिभा के धनी होते हैं और ज़िंदगी में अपने बलबूते कामयाब भी होते हैं। क्योंकि माना जाता है जिन लोगों के सामने वाले दांतों के बीच फासला हो, वे एनर्जी से भरपूर होते हैं और कोई भी काम बहुत उत्साह के साथ करते भी हैं और इनका बराबरी शायद कोई नहीं कर सकता, क्योंकि ये बड़े भाग्यशाली होते हैं। shamudrikShastra कहता है जिन लोगों के दांतों का आकार एक समान होता है, उनमें चमक होती है, बहुत सुख से जीवन कर जीते हैं। इसीलिए माना जाता है कि सुबह शाम दोनों ही टाइम ब्रश करके ही, दांतों को क्लीन करके ही आपको रहना चाहिए, क्योंकि मुख शुद्धि सबसे बड़ा कामयाबी की निशानी है। अगर दा-, दांतों के बीच में फासला है और आप जॉब करते हैं तो इसका मतलब ये होता है आप करियर में बहुत ऊंचाइयों तक जाएंगे। बस दिल लगाकर काम करते रहें। आप बड़े जिंदा दिल इंसान होते हैं और आसानी से हार तो कभी भी नहीं मानते, खुश रहते भी हैं और कितनी भी बड़े प-, परेशानी हो वहाँ से घबराते नहीं है, बल्कि अपने बलबूते सब कुछ बेहतर कर लेते हैं। एक और खूबी है कि बड़े खाने पीने के शौकीन होते हैं, अलग-अलग खाना ट्राई करना, अ, जीवन को जीना जैसी चीज़ों में आनंद लेते हैं। धन के मामलों में बड़े समझदार होते हैं और बहुत सोच समझकर धन संबंधी फैसले करते हैं। अमूमन इन्हें पैसों की कमी का सामना नहीं करना पड़ता, क्योंकि दैव योग से इनके पास पैसे आ ही जाते हैं। थोड़े बातूनी होते हैं, थोड़ा ज़्यादा बोलते हैं और कभी-कभी इनके शौक भी बड़े निराले होते हैं, खुले विचार वाले होते हैं, विचारों में संकीर्णता नहीं होती, इनकी सोच बहुत बहुत बड़ी होती है, बहुत ही प्रोग्रेसिव सोच वाले होते हैं और हमेशा आगे बढ़ते रहना इनकी खासियत है। अगर आपके भी दांतों के बीच में गैप है तो आप बहुत भाग्यशाली हैं, लेकिन जीवन साथी से थोड़ा सा दूरी दिखाता है।